भारत निर्वाचन आयोग ने मदर्प्रदेश की पांच राजसबा सीटों सहित देशबर को खाली हो रही छपपन सीटों के लिए चुनाव की तारिक का एलान कर दिया है राजसबा सीटों के लिए 27 स्वरवरी को चुनाव होंगे जिसको लेकर राजनेतिक दल वोटों के गड़ित में जुट गए है ऐसा माना जा रहा है कि एमपी में वोटों के गड़ित के अनुसार पांच वे से एक सीट कॉंग्रेस के खाते में जा सकती है देखिए ये रिपोर्ट नमस्कार मैं श्वेता आपका दख खबरदार यूसमें स्वागत करती हूँ तो चलिए रूख करते हैं आज की प्रमुक और बड़ी खबर पर मद्र पिदेश की पांच राजसबा सीटें अपरेल दोहजार चौबेस से खाली हो रही है कॉंग्रिस को 66 सीटें मिली है पिछली बार कॉंग्रिस के सीटें कम हुई इसका सीधा असर राजसबा चौनाब पर देखेगा जिस दल की संख्या विदान सभा से अधिक होगी उसके उतने उमीदवार चौनाब जीतेंगे ऐसे में कॉंग्रिस समय करण के हिसाब से प्रत्याशी का चैन कर सकती है बात करें सीटों की तो एमपी में राजसबा की 11 सीटे है इसमें से 8 पर भाजपा का कबज़ा है वही 3 पर कॉंग्रिस उमीदवार काबिस है प्रदेश की खाली हो रही 5 सीटों के लिए अपरेल 2018 में मक्तान हुआ था जिसमें भाजपा के अजे प्रताप सिंग के लाश सोनी धर्मेंदर प्रधान और थावरचंद गहलोत चुने गए थे वहीं एक सीट पर कॉंग्रिस के राजमणी पटेल चुने गए थे प्रत्याशी चैन की तरफ बढ़ सकती है पिछली बार पिछले वर्ग की तरफ से कॉंग्रेस के राजमणी पटेल को राजसबा भेजा गया था वहीं इस बार पार्टी विदान सबा चुना अब हार चुके CWC मेंबर कमलेशवर पटेल पी सिसी चीफ जीतु पटवारी को राजसबा भेज सकती है वीरो रिपोर्ट दी खबरदार न्यूज खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाका आते ही किसी बड़ी और खास कबर के साथ तब तक के लिए नमश्कार देखते रही एदा खबरदार न्यूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला, वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट ता माम्टेन कैफे एंड बेकरी फॉर फास्ट कूड नियरबाइ सुहागी बाइपास